हेलो हाय नमस्कार आप सभी को। This is Nidhi Rana and I hope you all are doing well. जैसा कि आप जानते हैं कि Delhi police head constable ministerial post आ चुकी है 2022 की। कल नोटिफिकेशन आई थी, कल से आपके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं और ये जो सेशन है एक स्पेशल सेशन आप सभी के लिए है। आपके जितने भी डाउट्स हैं सारे के सारे डाउट्स यहाँ क्लियर हो जाएंगे कि कौन कौन फॉर्म फिल कर सकता है, कितनी वैकेंसी है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया है तो क्या करें, सारी की सारी चीजें और इंपॉर्टेंट डेट्स के साथ साथ आपको इस सेशन में देखने को मिलेगा। तो एक बार फटाफट से भाई सभी के सभी सेशन को शेयर कर दोगे, है ना, लाइक और शेयर कर दो एक बार फटाफट से सेशन को, हर जगह ये सेशन फैला दो ताकि जिसके मन में छोटा सा भी डाउट हो वो क्लियर हो जाए। तो देखिए यही आपका हेड कांस्टेबल दिल्ली पुलिस 2022 की नोटिफिकेशन कल आई थी। जो आपके फॉर्म फिलिंग है भाई वो कल से स्टार्ट हो चुके हैं 17 तारीख से। कब तक रहेंगे? एक महीने तक, 16 जून तक आपके चलेंगे, ठीक है, एक महीने तक। लेकिन आपको वेट नहीं करना है, आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर फॉर्म फिल कर देना है, ठीक है। फिर वही ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट रिसिप्ट वही 16 जून। फिर ऑनलाइन फी पेमेंट, मतलब आप फी कब तक पे, पे कर सकते हो ऑनलाइन, वो क्या है 17 जून, मतलब एक दिन एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है जिस दिन फॉर्म बंद होंगे और उससे एक दिन एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है फी पेमेंट का, ठीक है, ऑनलाइन का। फिर जो ऑफलाइन चालान है उसके लिए आपको एक दिन और एक्स्ट्रा मिल रहा है 18 तारीख तक का, जो ऑफलाइन वाला है, ठीक है, उसके लिए ऑनलाइन वाला 17, ऑफलाइन वाला 18, ठीक है भाई। और मेन जो चीज है यहाँ पर एक और क्या, करेक्शन, ठीक है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म की जो करेक्शन होती है वो आपको मिलेगी 21 जून से 25 जून तक, यानी कि 5 दिन आपको मिलेंगे, ठीक है भाई, 5 दिन आपको मिलेंगे। तो मेन डेट जो आपके लिए है कि कल से स्टार्ट हो चुके हैं 16 जून तक है। ऑनलाइन फी पेमेंट है 17 जून तक, ऑफलाइन चालान है 18 जून तक, और जो आपकी करेक्शन है वो जब ये फॉर्म फिल वाला जो प्रोसेस है कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद होगा 21 से 25 जून तक। साथ ही साथ जो आपकी टेंटेटिव डेट है ना, टेंटेटिव तो क्या आपको सिर्फ मंथ दिया हुआ है यहाँ पे कि सितंबर में आपका भाई एग्जाम हो जाएगा, है ना। तो आपके पास कितने महीने रह गए हैं, मई तो देखो चल ही रहा है, जून जुलाई अगस्त, है ना, मई को तो काउंट कर ही नहीं सकते, तो आपके पास 3 महीने हैं बस, ठीक है भाई, आपके पास बस 3 महीने हैं रेडी करने के लिए। सारी स्ट्रेटेजी आपको बताई जाएगी कि आप किस तरीके से सारी चीजें रेडी कर सकते हो। चलिए वैकेंसी की डिटेल देखेंगे। यहाँ पर ये मेल वाली है, है ना, मेल और फीमेल दोनों भर सकते हैं। अभी कौन से वाली बता रही हूँ मैं आपको, मेल वाली, ठीक है भाई, एक ओपन जो हर किसी के लिए और एक एक्स सर्विसमैन वाली, ठीक है। आप देखेंगे जनरल में ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी, कुल मिलाकर जो ओपन और जो आपका एक्स सर्विसमैन है आपको मिल रही है 560 के करीब, है ना, कुल वैकेंसी आपको। और ये तो सिर्फ मेल वाली है, है ना, तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, ये तो केवल मेल वाली है। फीमेल वाली तो मैं अभी आपको बताऊंगी, फीमेल्स की अलग से है।
फीमेल वाली आप देखेंगे, फीमेल वाली आपको दो टोटल कितनी मिल रही है भाई, 275 के अराउंड आपको फीमेल वाली मिल रही है, 276, ठीक है भाई। फिर इसमें जो है देखो मेल और फीमेल सारे भर सकते हैं, लेकिन एक चीज आप क्या ध्यान रखेंगे, जो एज क्राइटेरिया है वो है 18 से 25, ठीक है। फिर जो रिलैक्सेशन होता है S C S T OBC का 3 साल 5 साल, वो तो अलग है, ठीक है, वो तो अलग है, फिर वो 28 और 30 हो जाएगा। लेकिन 18 से जो 25 के बीच में है उसको कैसे बताया गया है कि जो आपका जन्म है, है ना, जो आपका जन्म है वो 97 से पहले का नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे पहले का होगा तो आप 25 साल से बड़े होंगे, और 2004 से लेट का नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर 2004 से लेट का हुआ तो आप 18 से कम एज के हो जाओगे, छोटे एज के हो जाओगे, तो मतलब वही है, ठीक है। बाकी जो आपकी जो बर्थ डेट है एक बार वो आप अच्छे से देख लेना, है ना, 2 जनवरी है इधर और इधर है 1 जनवरी, है ना, उस चीज को आप एक बार ध्यान से देख लेना, अपनी बर्थ डेट को कंफर्म करके एक बार टैली कर लेना। क्वालिफिकेशन क्या है भाई, आपकी क्वालिफिकेशन बहुत ही सिंपल सी है, ट्वेल्थ पास आपको मांगा हुआ है, है ना, तो यानी कि ट्वेल्थ पास हर लड़का लड़की ये फॉर्म फिल कर सकता है। साथ ही साथ आपका फिर इसमें टाइपिंग टेस्ट भी होना है, है ना, 25 मार्क्स का। तो वो जो टाइपिंग टेस्ट है वो अगर इंग्लिश का है तो 30 वर्ड्स और हिंदी का है तो 20 वर्ड्स पर मिनट आपको चाहिएगा वहां पर। तो अभी की जो क्वालिफिकेशन है भाई, जो पेपर के लिए है, है ना, आपका जो पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा सीबीई, उसके लिए अभी आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है, काफियों का वैसे रिजल्ट आ चुका है, अगर आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो देखो एक महीना है अभी, है ना, थोड़ा सा वेट करो, क्या पता आपका रिजल्ट आ जाए तो आप फॉर्म फिल कर देना, ठीक है भाई। काफियों का आ चुका है तो जिनका आ चुका है वो तो कर ही देंगे, जिनका नहीं आया है वो थोड़ा सा वेट करेंगे। फिर आपका ये है भाई सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, पहला वही सीबीई जो मैंने आपको बताया 100 मार्क्स का 100 क्वेश्चंस के साथ, है ना, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है। फिर है आपका फिजिकल, फिजिकल आपका सिर्फ क्वालिफाइंग है, है ना, जिसमें हाइट वगैरह है, वो भी अभी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि कितनी हाइट मांगी हुई है, और इसमें लॉन्ग जंप हाई जंप वगैरह भी है। टाइपिंग टेस्ट आपका जैसे कि मैंने आपको बताया 25 मार्क्स का होगा, और फिर उसके बाद एक कंप्यूटर का भी होगा, जिसमें मतलब ऐसे मांग लेते हैं एमएस ऑफिस, है ना, ऑटोमेशन वगैरह, ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। तो पहला तो देखो यही है, पहला तो हमको यही करना है जिसकी क्लासेस आपके लिए अभी चल रही हैं Prepkar यूट्यूब चैनल पर। तो जो सीबीई एग्जाम है आपका कंप्यूटर बेस्ड वाला, उसमें देखो जनरल अवेयरनेस आएगी आपकी 20 मार्क्स की, ठीक है भाई। फिर क्वांटिटेटिव आपका आएगा 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। फिर उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग जो है आपकी, जो रीजनिंग है वो 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स। फिर आपकी जो इंग्लिश है, जो कि मैं आपकी टैकल करने वाली हूँ, इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक नॉलेज आपकी 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स। और फिर आपका जो एमएस एक्सेल वगैरह कंप्यूटर से रिलेटेड है 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स। तो आप देख पा रहे हो कि ये जो दो हैं आपके पास है ना, ये दो क्या है भाई, ज्यादा वेटेज रख रहे हैं, ज्यादा क्वेश्चन आएंगे और ज्यादा वेटेज भी है इनकी, ठीक है भाई। तो वही चीज है यहाँ पर, बस ये आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीजें हम कराएंगे। देखो जो ये आपकी कंप्यूटर वाली क्लास है ये सुबह 10 बजे होती है, ठीक है, तरुण सर लेते हैं इसको। जर्नल अवेयरनेस की आपकी 11 बजे से चलेगी। फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपका 12 बजे चलेगा, नितिन सागर सर लेते हैं, बहुत बढ़िया पढ़ाएंगे, ठीक है भाई। फिर आपकी 1 बजे चलेगी रीजनिंग की, तरुण सर लेंगे। इंग्लिश आपकी चलेगी भाई डेली 2 बजे, साथ ही साथ 8 बजे आपकी वोकैब, ठीक है, ताकि आपके 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स पूरे कवर हो। साथ ही साथ भाई इसमें नेगेटिव मार्किंग है, ध्यान रखेंगे। नेगेटिव मार्किंग है आपकी इसमें कितनी, 0.5 यानी कि 1/2, मतलब बहुत ज्यादा खतरा है कि अगर आप ना पढ़ के जाओ और आप ऐसे ही वहां पे चले जाओ तो बहुत ज्यादा खतरा है कि माइनस में भी मार्क्स आ जाए, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि ना तो ये 1/3 है ना तो ये 1/4 है कि 3 क्वेश्चन गलत होने पे एक मार्क जाएगा या 4 क्वेश्चन गलत होने पे एक मार्क जाएगा, और वो जो 3 है वो तो जाएंगे ही जाएंगे, जो 4 है वो तो जाएंगे ही जाएंगे। ये क्या है, 2 क्वेश्चन गलत होने पे आपका चला जाएगा मार्क्स सही वाला, ठीक है भाई। तो 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के हैं आपके। हाइट जो मैं आपको बता रही थी, हाइट क्या है भाई, मेल्स की मांगी हुई 165 और फीमेल की मांगी हुई है 157, 5-5 सेंटीमीटर का वही है जो रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, है ना, 5 सेंटीमीटर 5 सेंटीमीटर अलग अलग के लिए। ये नोटिफिकेशन आपने देख ली होगी I guess अच्छे से। तो आप सभी को भाई अब बस यही करना है, 3 महीने हैं, अच्छे से जुड़ जाना है। टाइम टेबल मैंने आपको बता दिया। जो मेरी क्लास है भाई वो 2 बजे चलेगी, ठीक है भाई। पीवाईक्यू कर रहे हैं कि देखो किस लेवल का आ रहा है, है ना, और पीवाईक्यू कैसे हम 5 सेकंड में आंसर कर सकते हैं वो सारा कुछ आपको बताऊंगी 2 बजे इंग्लिश की क्लास में, ठीक है। कहीं कोई डाउट रह गया हो तो यहाँ जुड़ जाओ और मैसेज कर देना, English made easy with Nidhi, ठीक है भाई। कहीं कोई डाउट रह गया है तो आप यहाँ मुझे मैसेज कर देना, क्योंकि ये सेशन जो है हमको देखो प्रोडक्टिव रखना था तो इसलिए कमेंट्स नहीं पड़े हैं। कोई आपका डाउट है, ये टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ जुड़ के मुझे मैसेज कर दो, ठीक है, मैं आपको श्योरली रिप्लाई करूंगी। सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बता दी है। तो अब मैं आपसे डेली मिलूंगी सुबह 8 बजे वोकैब के लिए, 2 बजे इंग्लिश के लिए। सारा टाइम टेबल जो है आपका delhi police head constable के लिए है वो भी मैंने आपको बता दिया है। 3 महीने हैं, अच्छे से जुड़ जाइए, ठीक है भाई। चलिए अब मैं आपसे मिलूंगी कल। Thank you so much, till then take care of yourselves.